नमस्कार आत्मीय स्वजनों, श्रीमद् भागवत संक्षेप यह प्रवचन मालिका में श्रीमद् भागवत का सार सामाजिक और आध्यात्मिक रूप से अध्ययन करने का हम ये पुरुषार्थ कर रहे हैं। बारहवें पार्ट में, ये हमारा तेरहवां पार्ट है अभी जो हम कर रहे हैं, बारहवें भाग में हमने देखा कि भगवान के चौबीस अवतारों में से एक श्री ऋषभ देव जी, और ऋषभ शब्द का भी अर्थ है श्रेष्ठ, द बेस्ट. मैं ये भी संदर्भ दे दूं कि <clears throat> संशोधकों का मानना है कि जैन परंपरा में जो 24 तीर्थंकर हैं उनमें जो ऋषभ देव जी है और ये ऋषभ देव जी, कई लोगों का कहना है कि एक ही पात्र है। मेरा नम्र मानना यह है कि हम उस चर्चा में क्यों पड़े, जहां से भी श्रेष्ठ बातें हमें मिलती हैं हम उसका स्वीकार करें, हम जीवन में आचरण करें और हमारे जीवन को दिव्य बनाएं। ऋषभ शब्द का अर्थ है श्रेष्ठ। ऐसे ऋषभ देव जी के पास से हमें श्रेष्ठ उपदेश प्राप्त हुआ है। अपने पुत्रों को उपदेश कर रहे हैं, प्रजाजनों को उपदेश कर रहे हैं। ऋषभ देव जी ने अधिकतर वैराग्य प्रधान बातें कही हैं कि जो हम हैं मूल रूप से आत्मा, उसको भूल करके जो हम नहीं हैं वो संसार में देह और देह के सारे संबंधों में हम जो उलझ गए हैं, यही बंधन का कारण है। तो क्या करेंगे? क्या बंधन सब छोड़ दें? नो, एक्सट्रीम स्टेप तो नहीं लिया जा सकता। मनुष्य सामाजिक प्राणी है तो संबंध तो चाहिए उसे, लेकिन वो संबंध कैसे होने चाहिए उस पर हम कल बारहवें पार्ट का विराम लिया था। आज वहीं से पंचम स्कंद के पांचवें अध्याय के अठारहवां श्लोक, जो अत्यंत महत्वपूर्ण उपदेश है संबंधों के बारे में श्री ऋषभ देव जी ने बताया हुआ, वह श्लोक से हम आरंभ करें। गुरुर्न सस्यात् स्वजनो न सस्यात् पिता न सस्यात् जननी न सा स्यात् दैवं न सत् दैवं न तत्स्यान्न पतिश्च न स्यान्न मोचयेद्यः समुपेत मृत्युम। कितने सारे संबंधों की बात की है ऋषभदेव जी ने। गुरुर्न सस्यात, वह गुरु गुरु नहीं है यदि वह नमोचयेद्य समुपेत मृत्युम, सन्मुख जो मृत्यु खड़ा है, काल खड़ा है, वो काल के बंधनों से जो छुड़वा न सके, मृत्यु के पार न ले जा सके, उस दिशा का हमें ज्ञान न दे सके, उस मार्ग पर चलने की प्रेरणा और हिम्मत न दे सके, वह गुरु गुरु कहलाने के योग्य नहीं है।
ये सारे संबंधों की बात आएगी, पहले हम श्लोक का अर्थ समझ लें। स्वजनो न सस्यात, वह स्वजन स्वजन नहीं है। हम तो कहें ये मेरा व्यक्ति, मेरा व्यक्ति, मेरा व्यक्ति, क्या सचमुच में वो मेरा स्वजन है अपना? यदि ये, ये अंतिम चरण है ना, वो सभी को लागू पड़ेगा। स्वजनो न सस्यात नमो चयेद्य समुपेत मृत्युम। सन्मुख खड़े हुए मृत्यु से यदि हमारी रक्षा न कर सके, मृत्यु के पार न ले जा सके, मृत्यु के भय को न मिटा सके, तो वो स्वजन केवल हम मानते हैं कि स्वजन है, लेकिन वो हमारी भ्रांति है। वस्तुतः वो स्वजन नहीं है, वो परजन है, वो सुजन नहीं है, वो दुर्जन है, जो हमें संसार के बंधनों में और फिट करता जाए, बांधता जाए। पिता न सस्यात, सह पिता पिता न, वो पिता पिता नहीं है। जननी न सास्यात, वो मां मां नहीं है। दैवम न सस्या न तत्स्यात, वो दैव भी नहीं, वो प्रारब्ध भी नहीं है, वो इष्टदेव देव नहीं है, वो पतिश्च न, न पतिश्च सास्यात, वो पति पति नहीं है, वो पत्नी पत्नी नहीं है। यदि वो हमें नमो चयेद्य समुपेत मृत्युम, सन्मुख खड़े हुए मृत्यु से यदि वो बचा न, बचाने की मृत्यु के बचना का अर्थ शरीर तो है नाशवंत है, शरीर तो जाएगा, मृत्यु से बचना अर्थात मृत्यु न आए शरीर को ऐसा नहीं, मृत्यु का भय हमें न लगे। या तो ये ज्ञान हो जाए कि मृत्यु जो हो रही है वो शरीर की हो रही है, जो तो ऑलरेडी मरा हुआ है ही, मेरी मृत्यु हो नहीं सकती। प्रिय स्वजनों, हमारी अमरता का जो हमें ज्ञान करा दे, अनुभव करा दे, one who makes us realize our nature, the true nature of eternity, वही गुरु है, वही स्वजन है, वही पिता है, वही माता है, वही देव है, इष्ट देव है, और वही पति या पत्नी स्पाउस है। तो जो भी संबंध हम रखें प्रिय स्वजनों, इसमें मैं दो तरह से देखता हूं। यहां तो कहा है कि वो स्वजन नहीं है, ठीक है, लेकिन मेरा जो दृष्टिकोण होता है, दूसरा क्या करता है वो मैं क्या देखूं, मैं क्या कर रहा हूं वही मैं देखता हूं। तो इस श्लोक का अर्थ जब मैं पढ़ता था, चिंतन करता था, और जो मैं प्रयास करता हूं जीवन में, मैं हमेशा ये प्रयास करता हूं, मैं किसी का ऐसा गुरु बन सकता हूं, मैं किसी का ऐसा स्वजन बन सकता हूं जो उसको मृत्यु के भय से पार कराऊं।
मेरा स्वजन ऐसा है कि नहीं, उस चर्चा में मैं पढ़ूं और मैं कहूं कि मेरा स्वजन ऐसा नहीं है, मेरा ये स्वजन ऐसा नहीं है, छोड़ो, मैं किसी का ऐसा स्वजन बन सकता हूं कि मैं उसको मृत्यु के भय से मुक्त कर सकूं। और उसके लिए पहले मुझे स्वयं मृत्यु के भय से मुक्त होना पड़ेगा, पहले मुझे अपनी अमरता का अनुभव करना पड़ेगा। जो मेरे पास है वही तो मैं दूसरों को बांट सकता हूं। तो प्रिय स्वजनों, इस श्लोक का मेरे चिंतन में से जो प्रसाद प्राप्त हो रहा है वो ये है कि हम स्वयं ऐसा बने और हम जिसके भी हम पिता है, माता है, भाई है, बहन है, मित्र है, सखा है, स्वजन है, गुरु है, स्पाउस है, जो भी है, क्या हम दूसरे को जीवन में सही मार्ग दिखा सकते हैं? क्या हम किसी का हाथ पकड़कर प्रेम से उसे परमात्मा के समीप ले जा सकते हैं? यही जीवन का लक्ष्य होना चाहिए। तभी दूसरा अपना संबंध ठीक से निभा रहा है या नहीं उसकी चर्चा छोड़ो, मैं अपना संबंध ठीक से निभा रहा हूं, क्योंकि परमात्मा के सन्मुख जाकर जब हम खड़े रहेंगे तो परमात्मा हमसे ये नहीं पूछेगा कि दूसरों ने तुम्हारे साथ कैसा व्यवहार किया। परमात्मा तो हमसे यही पूछने वाला है, तुमने दूसरों से कैसा व्यवहार व्यवहार किया, दूसरों ने अपना जीवन कैसे जिया। परमात्मा हमसे ये उत्तर नहीं मांगेगा, परमात्मा हमसे ये उत्तर मांगेगा, हमने हमारा जीवन कैसे जिया। ईश्वर की आंखों में आंख डाल के प्रिय स्वजन हम कह सकेंगे कि प्रभु तूने जो उपदेश दिया है श्रीमद् भागवत में, उसी के सिद्धांतों के अनुसार जीने का प्रयास किया है। तो संबंध को ठीक से निभाएं। ऋषभदेव जी अपने उपदेश में आगे बढ़ते हुए कहते हैं, सर्वाणि मद्धिष्ण्यतया भवद्भिश्चराणि भूतानि सुता ध्रुवाणि। हे सुता, हे पुत्रों, संभावितव्यानि पदे पदे वो विविक्त दृग्भिस्तदुहारहणम में। ये संसार में चराचर भूतों को, प्राणी मात्र को, जीव मात्र को जो आप देखो, उन सभी को मेरा ही शरीर समझो। सर्वाणि मद्धिष्ण्यतया भवद्भिश्चराणि भूतानि सुता सुध्रुवाणि। अखिल ब्रह्म, नरसिंह मेहता गुजराती में कहते हैं, अखिल ब्रह्मांड मा एक तू श्री हरि झूझवे रूपे अनंत भासे। रूप अलग है, आकार अलग है, नाम अलग है, लेकिन उसके अंतर्हित, उसमें अंतर, उसके भीतर रहा हुआ जो परमात्मा है वो तो समान है। ये वैविध्य में एकता का जो दर्शन कर सके, सर्वत्र हरिदर्शन कर सके, ऋषभदेव जी कहते हैं, और उनकी सेवा कर सके, यही मेरी सच्ची पूजा है।
विविक्त दृग्भिस्तदुहार्हणम में मे अर्हणम, अर्हण का अर्थ है पूजा, वो मेरी श्रेष्ठ पूजा है। मनोवचोदृक करणे हितस्य साक्षात कृतम में परिबर्हणम परिबर्हणम ही विना पुमान येन महाविमोहात कृतांत पाशान न विमोक्तुमीशेत। मन, वचन, दृष्टि तथा अन्य मनोवचो दृक, मन, वचन, दृक और करण, इंद्रियाँ से। साक्षात कृतम में परिबरहणम में, यही जीव मात्र में मेरा दर्शन करके उनकी सेवा करना, यही मन वचन से, इंद्रियों से मेरी सच्ची पूजा है। इस प्रकार का मेरा पूजन किए बिना मनुष्य विना पुमान ये न महाविमोहात कृतांत पाशान न विमोक्तुमीषित। कृतांत का अर्थ है मृत्यु, अंतम कृत करती थी। तो ये ऐसी पूजा किए बिना, ऐसी सेवा किए बिना मनुष्य स्वयं को मृत्यु के काल पाश से और महामोह रूपी पाश से छुड़ा नहीं सकता। सुखदेव जी वर्णन करते हैं, एवं मनुष्यास्यात्मजान स्वयमनुशिष्टानपि लोकानुशासनार्थम महानुभावः परम सुहृद भागवन, परम सुहृद भगवान ऋषभापदेश। पुत्र भी सब ज्ञानी थे, भरत जी जैसे, नव योगेश्वर जैसे, और विद्वान इक्यासी पुत्र जिनका हम वर्णन कर हम कर चुके सौ पुत्रों में से, और नौ खंडों के जो राजा बने वो नौ पुत्र, ये सब पुत्र प्रभावी थे। फिर भी प्रजा को उपदेश देने के बहाने उन्होंने ऋषभदेव जी ने जो ये उपदेश किया है, उसके बाद ऋषभदेव जी ने अपने ज्येष्ठ और श्रेष्ठ पुत्र भरत जी को गद्दी पर बिठाया और स्वयं बिल्कुल विरक्त हो गए, परमहंस का जीवन जीने लगे। केवल शरीर का निर्वाह हो उतना ही रखा, बाकी सब त्याग कर दिया है। भरत जी का जीवन जो वर्णन किया है प्रिय स्वजनों, श्रीमद् भागवत के पांचवें स्कंद के पांचवें अध्याय में, जिस तरह से परमहंस अवधूत बनके यहां तहां विचरण करते हैं, गुप्त वेश में जाते हैं, अवधूत वेश में जाते हैं, तो लोग पहचानते नहीं कि यही हमारे राजा है। और अभी जो राजा है भरत जी, उसके पिता ऋषभदेव जी हैं।
अवधूत की तरह, भिक्षुक की तरह। लोग अपमान भी करते, तिरस्कार भी करते, लेकिन ऋषभदेव जी बिल्कुल उस पर ध्यान नहीं देते थे। इसका कारण शरीर से माया, ममता, अहंता बिल्कुल नहीं रही। निंदा करते तो शरीर की निंदा हो रही है, तो बिल्कुल अपने ऊपर, अरे मुझे ऐसा क्यों कहा, मेरे साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया। हमें तो कितनी छोटी-छोटी बातों में हम बुरा मान जाते हैं। ऋषभदेव जी भगवान के अवतार हैं, सम्राट थे, फिर भी सामान्य प्रजाजन उसको उनको न पहचानते हुए अपमान करे तो ऋषभदेव जी बिल्कुल वो मन पे नहीं लेते थे। ये भी एक उन्होंने देखा कि शायद कोई पहचान जाए। शरीर के प्रति अहमता ममता ही वैराग्य मार्ग के लिए बहुत बड़ा विघ्न बनती है, तो उसने उन्होंने धीरे धीरे ये छोड़ने का प्रयास किया। दो शब्द श्रीमद् भागवत में प्रयोग किए गए हैं। पांचवें स्कंद के पांचवें अध्याय में ऋषभदेव जी के लिए एक विलक्षण लाइफस्टाइल है ये। अब आज हम कितने कर सके वो एक प्रश्न है। विभत्स वृत्ति कहा और अजगर वृत्ति कहा, अर्थात जानबूझकर ऐसा जीवन जीना कि लोग पास में आए ही नहीं। वस्त्रहीन रहना, मैले कुचैले वस्त्र पहनना। कुछ शब्द तो यहां ऐसे लिखे हैं कि मैं यदि बोलूंगा तो आप ऐसे मुंह ये कर दोगे। शरीर पर मल लेपन करना, मतलब इतने गंदे रहना कि कोई पास में आए ही नहीं, लोग अपने आप ही दूर रहे। ऐसी चर्या वे करते रहे। लोग ऐसा प्रयास करते हैं कि हम कुछ ऐसा करें कि लोग हमें देखें, we become a centre of attraction. यहाँ परमहंस मार्ग पर चलते हुए ऋषभदेव जी ऐसा प्रयत्न करते हैं, ऐसे उपाय करते हैं कि लोग दूर रहें, लोग जो नजदीक आने वाले हैं वो भी ना आए। लेकिन उसी में वो <clears throat> महान आनंद का अनुभव करते थे। हम्म? इति नाना योगचर्या चरणो भगवान कैवल्यपति ऋषभो अविरत परम महानंदानुभव आत्मनि सर्वेषां भूतानाम आत्मभूते भगवती वासुदेव आत्मनो व्यवधानांतरो व्यवधानानंतरोदर भावेन सिद्ध समस्तार्थ परिपूर्णो योगैश्वर्याणि वैहायस मनोजवांतर्धान परकाय प्रवेश दूर ग्रहणादीनि यदृच्छयोपगतानि नांजसा नृप हृदयेनाभ्यनंदत।
छठे अध्याय में प्रिय स्वजनों, ऋषभ देव जी के देह त्याग की बात है। सुखदेव जी कहते हैं कि सत्यमुक्तम, यह सुखदेव जी के लिए ऋषि रुवाच कहा गया है, जैसे ऋषि बता रहे हैं। सत्यमुक्तम किंत्विह वा एकेन मनसोद्धा विश्रंभ मनवा मनवस्थानस्य शठकिरात इव संगच्छन्ते। श्रीमद् भागवत के पांचवें स्कंद के छठे अध्याय का दूसरा श्लोक। सुखदेव जी कहते हैं, राजन परीक्षित, सत्यमुक्तम, बुद्धिमान लोग जो है वो सत्य बात करते हैं कि इस चंचल चित्त का बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते, ये चंचल चित्त की बिल्कुल भी मैत्री नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इसमें भरोसा रख के ही दृष्टांत दिया है तीसरे, चौथे और पांचवें श्लोक में। न कुर्यात् कर्हि चित् सख्यम मनसी ह्यनवस्थिते यद विश्रंभा चिराचीर्णम चस्कंद तप ऐश्वरम नित्यं ददाति कामस्य छिद्रम तमनुयेरयः योगिनः कृतमैत्रस्य पत्युर्जायेव पुंश्चली। इसी में <coughs> इसी मन का विश्वास करके, चंचल मन का विश्वास करके स्वयं महादेव तपोमूर्ति, ज्ञान के भंडार, कैलाशनाथ, हम्म, समुद्र मंथन के समय जब भगवान विष्णु ने मोहिनी का अवतार लिया दैत्यों के पास से, आएगी कथा आठवें स्कंद में, तो भगवान विष्णु के मोहिनी स्वरूप में स्वयं शिवजी भी विचलित हो गए और उनका स्खलन हुआ। क्यों? क्योंकि मन बड़ा चंचल। अब जैसे शिवजी जैसे महापुरुष का भी यदि स्खलन हो जाए तो ये मन का भरोसा सयाना व्यक्ति, बुद्धिमान व्यक्ति कैसे करेगा? क्या करता है मन? कामो मन्युर्मदो लोभ शोक मोह भयादय कर्म बंधश्च यन्मूल स्वीकुर्यात् को नु तद्बुध। हाँ, नित्यम ददाति कामस्य छिद्रम तमनुयेरयः योगिनः कृतमैत्रस्य पत्युर्जायेव पुंश्चली। दृष्टांत दिया, पत्युर्जायेव पुंच। जैसे कोई व्यभिचारिणी स्त्री अपने जार पुरुष, अपने आज की भाषा में कहूं तो जो इलिसिट रिलेशंस होते हैं, बॉयफ्रेंड्स होते हैं, और ऐसी घटनाएं न्यूज में आप देखते भी हो, सुनते भी हो, पढ़ते भी हो पेपर में, कि किसी व्यक्ति को किसी पर पुरुष के साथ संबंध हुआ तो वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ, अपने प्रेमी के साथ मिलकर पति की हत्या करवा देती है। मन ऐसा है, मन जिस विषय के साथ फंसता है तो मन ये व्यभिचारी स्त्री की तरह है, जिस विषय के साथ फंसता है उसके साथ मिलकर के अपने स्वामी आत्मा की, जीवात्मा का अधपतन करा देता है। ऐसे ये मन का भरोसा मत कीजिए। <clears throat> बहुत सुंदर परमहंस दीक्षा का स्वीकार किया है। अपनी भाषा, अपने तेज, अपने तप, अपने व्रत को, अपने पुण्य को, अपने प्रभाव को ऋषभदेव जी छुपाए रखते थे और धीरे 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 अभिमान से, देहाभिमान से मुक्त होकर के <clears throat> वन में विचरण करते थे। मृत्यु भी प्रिय स्वजनों देखिए कैसी सहज होती है। बांस के वन में थे और बांस के वन में बांस के वृक्षों में परस्पर संघर्ष होता है, घर्षण होता है हवा चलने से, उसके कारण बांस के वन में आग लगती है। ऋषभदेव जी एक समय से बांस के वन में थे, बिल्कुल प्रकृति का नियम, टोटल सहजता, नेचुरल, बांस के वन में आग लगी, उसके अंदर ऋषभदेव जी का देह भी भस्मीभूत हुआ। इस तरह ऋषभदेव जी ने अपने प्राण का त्याग किया है। पांचवें स्कंद के सातवें और आठवें अध्याय में प्रिय स्वजनों भरत जी का चरित्र है। कथा संक्षेप में बता दूं, भरत जी ने विश्वरूप की कन्या पंच, पंचजनी के साथ विवाह किया है। पांच पुत्र हुए, सुमति, राष्ट्रभृत, राष्ट्रभृत, सुदर्शन, आवरण और धूमकेतु। भरत जी इतने प्रभावी हुए कि उनके नाम से ही हमारे इस अजनाभ खंड को भारतवर्ष कहा गया है। और श्रीमद् भागवत में तो लिखा एक करोड़ वर्ष तक भरत जी ने राज्य किया है और फिर अपने पुत्रों को राज्य सौंपकर भरत जी पुलहाश्रम हरिहर क्षेत्र को चले गए अपना शेष जीवन तपस्या में बिताने के लिए। घटना ऐसी घटती है प्रिय स्वजनों कि आठवें, ये कहानी पाठ था इसलिए मैं जल्दी चला, पांचवें स्कंद के आठवें अध्याय पे हम आ गए। पुलहाश्रम में <clears throat> महानदी के तट पर बैठकर भरत जी प्रणव मंत्र का जाप कर रहे हैं, ओमकार की आराधना कर रहे हैं। एकदा तु महानद्याम कृताभिषेक नैयमिका वश्यको ब्रह्माक्षर अभिगृणानो मुहूर्तत्रयमुदकांत उपविवेश। तीन मुहूर्त तक ओमकार के ब्रह्माक्षर ओमकार की आराधना करते हुए उदमाविवेश जल के अंदर भरत जी तपस्या कर रहे हैं।
प्रिय स्वजनों, एक अत्यंत श्रेष्ठ आराधना है, अनुष्ठान है। कमर तक पानी में खड़े रहना है। सूर्य के ऊपर ध्यान करते हुए ओमकार का जप करना है। ये योग मार्ग की एक अत्यंत सुंदर उपासना है, अनुष्ठान है, जिससे बहुत सारी ऊर्जा शरीर में प्राप्त होती है। मैंने बहुत रिसर्च भी किया इसके ऊपर। प्रिय स्वजनों, ये एक ऐसी अवस्था है कि जहां पर व्यक्ति एक साथ में पांचों महातत्व के संपर्क में होता है। कमर बुड़ पानी में, कमर तक के पानी में खड़ा है तो उसका नीचे पृथ्वी से संपर्क है, यहां तक जल है, पृथ्वी जल, फिर बाकी का शरीर आकाश में है। तो पृथ्वी जल आकाश, सूर्य का प्रकाश आ रहा है तेज, और वायु भी चल रही है। तो पृथ्वी जल तेज वायु आकाश, पांचों महातत्व से एक साथ में संपर्क में व्यक्ति होता है और बिल्कुल इक्विलिब्रियम, आधा शरीर पानी में आधा शरीर बाहर। सूर्य नारायण की उपासना, तेज की आराधना, प्रणव मंत्र, ओमकार की आराधना ये कर रहे थे भरत जी। जितना जितना संयम होता जाता है व्यक्ति दीर्घ समय तक, तीन मुहूर्त तक खड़े रहना बहुत बड़ी बात है। उस समय तत्र तदा राजन हरिणी पिपासया जलाशयाभ्याशमय वै शमे कैवोपजगाम। राजा ने देखा कि एक गर्भिणी हरिणी, प्रेग्नेंट डियर, नदी में जल पीने के लिए, पानी पीने के लिए आई। पानी पी रही थी, उतने में पीछे से कोई सिंह आया और सिंह ने गर्जना की। सिंह को देखकर, उसकी गर्जना को सुनकर, हरिणी ऐसे भी डरपोक है प्राणी, ये हरिणी गर्भिणी थी, एकदम डर से मारे अपनी प्राण की रक्षा के लिए जल में कूद गई। घबराहट के कारण हरिणी को वहीं पर प्रसव हो गया पानी में। माता हरिणी की मृत्यु हुई और वो हरिण शावक, newly born dear baby, Bharat ji ने पूरा दृश्य देखा तो सहज दयावश भरत जी ने भरत जी ने वो हरिण शावक को, हरिण के बालक को बचा लिया, ले आए आश्रम में, उसकी रक्षा की। आश्रम में लाकर उन्होंने इस बालक का ध्यान रखना शुरू किया, उसको संभालना शुरू किया। प्रिय स्वजनों, प्रथम दृष्टि से बिल्कुल निर्दोष लगने वाला, केवल निर्दोष नहीं, अच्छा लगने वाला ये कार्य भरत जी के लिए बंधन रूप बन गया। ये बहुत सोचने जैसा प्रसंग है प्रिय स्वजनों, आज के युग में खास।
हरिण के बालक से भरत जी को आसक्ति निर्माण होने लगी। अब वे भगवान की पूजा करने बैठते तो उनके मन में विचार आता कि वो हरिण का बालक, हरिण का बच्चा क्या करता होगा, हरिण शावक क्या करता होगा। परमात्मा को स्नान कराते, पूजा करते हुए तो भरत जी को विचार आता कि उस हरिण के बालक को किसी ने नहलाया होगा कि नहीं। परमात्मा को नैवेद्य धरते तो विचार आता कि हिरण को किसी ने खिलाया होगा कि नहीं। परमात्मा का ध्यान करते तो हिरण बीच में कूदने लगता। धीरे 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 मन इतना विचलित होने लगा। मन आसक्ति है प्रिय स्वजनों। और याद रखना, this attachment is a very sensitive issue. महापुरुषों ने कहा है कि आसक्ति आ तो सकती है लेकिन जा नहीं सकती, और उसको यदि निकालना होगा तो बहुत प्रयास करना पड़ता है, सहजता से नहीं जाती। अटैचमेंट बन जाता है इमोशनल बॉन्ड, लेकिन फिर उसको छोड़ने के लिए जो ऋणानुबंध से मिले हुए हैं परिवार के जन, उनसे भी आसक्ति कम करने के लिए महापुरुष कहते हैं, तो हम फिर ऐसे जो आवश्यक नहीं है उन चीजों से अटैचमेंट क्यों निर्माण करें। सेवा करें, रक्षा करें, भोजन कराएं, उसकी ना नहीं है, अच्छे काम करें, अटैचमेंट होना। ये जिसको आ गया, हिरन के प्रति इतना उनका मन से एकात्मता बढ़ती गई। भरत जी की ग्रंथ में लिखा है, अंतिम क्षणों में जब प्राण त्याग करने थे तब भी हिरन की याद आई कि मेरे बाद अब इस हिरन का ध्यान कौन रखेगा। दूसरा और सिद्धांत है सृष्टि का, हमारे ग्रंथों में तो लिखा है, आधुनिक मनोवैज्ञानिक भी ये स्वीकार करते हैं कि शरीर छोड़ते समय मनुष्य के मन में जो आत्यंतिक भाव से विचार चलते हैं, इंटेंस थिंकिंग चलता है, उसी के अनुसार मनुष्य का अगला जन्म होता है। यही तो वासना का क्रम है। भरत जी का दूसरा जन्म हिरन का शरीर मिला। अब योग प्रभाव से अगला जन्म याद था उनको। हिरन के देह में रह करके भरत जी ने केवल योग मार्ग से कालक्षेप किया है। जब उन्होंने सोचा कि ये भूल हो गई, अब ये समय को गुजार दो, परिणाम भुगतना है। हिरन के शरीर में कालक्षेप किया। उसके बाद का जो जन्म हुआ, मृग योनि छोड़ने के बाद जो जन्म हुआ, वह एक ब्राह्मण के घर में हुआ है। पांचवें स्कंद का नौवां अध्याय। देखिए स्टोरी पार्ट कितना जल्दी चलता है।
मैं यहाँ पर कह दूँ प्रिय स्वजनों, जीव दया का मैं विरोधी नहीं हूँ, please don't get me wrong, लेकिन आजकल लोग ये कुत्ते बिल्लियाँ सब पालने का काम करते हैं और फिर इतना अटैचमेंट उनको इनके साथ हो जाता है ये कुत्ते बिल्लियों से। हाँ? मैं अमेरिका में बैठा हूँ ये प्रवचन करने के लिए प्रिय सज्जनों, यहाँ तो अमेरिका की इकोनॉमी कुत्ते बिल्लियों पर चलती, लोग अपनी संपत्ति कुत्ते बिल्लियों को दे जाते हैं। तो यहाँ जाकर ये बोलना, ऐसा कहना, ये भी एक चिंतन का विषय है। दया आती है ऐसे लोगों पर। मनोवैज्ञानिक प्रश्न भी है, क्योंकि अपने लोग नहीं है, स्वजन नहीं है, तो इमोशनल अटैचमेंट के लिए कुछ आधार चाहिए। तो जब मनुष्य नहीं मिलते, अकेलेपन से जूझते हुए लोग कुत्ते बिल्लियों के साथ वो करते हैं। ये बड़ा विषय है, मैं उसमें अभी जाना नहीं चाहता, समय के अभाव से मैंने दूसरी कथाओं में चर्चा भी की है। यहाँ पर मैं ओल्ड पीपल होम, वृद्धाश्रम की विजिट लेता हूँ, तो यहाँ तो डॉक्टर एनकरेज करते हैं बड़े बूढ़ों को कि आप कुत्ते बिल्लियाँ पालो ताकि you have someone to look forward to. शाम को यदि आप बालकनी में, बरंडा में बैठे हैं तो वो कुत्ता आपके पैर चाटेगा तो आपको लगेगा someone is caring for you. नहीं तो संतान तो बड़े होकर के अपने अपने जीवन में व्यस्त हो जाते हैं। मदर्स डे या फादर्स डे का कार्ड लिखें तो माता पिता को लगता है हाँ मेरे बालक ने मुझे याद किया, मदर्स डे का कार्ड आया है या फादर्स डे का कार्ड आया है। नहीं तो वो भी नहीं होता। थैंक्स गिविंग डे में मिले तो ठीक, नहीं तो फोन भी आ जाए तो थैंक्स गिविंग डे का फोन आ गया। तो ऐसी परिस्थिति जहाँ समाज बिखर रहा है, व्यक्ति व्यक्ति से दूर हो रहा है, पशुओं के ऊपर पार करना पड़ेगा। हमारे ग्रंथों में तो लिखा है कि ये पशु घर के उम्र से बाहर होने चाहिए। देखिए, कुत्ते को रोज रोटी डालना ये हमारा शास्त्र कहता है, लेकिन घर के दहलीज के अंदर नहीं आना चाहिए, बाहर होना चाहिए। शास्त्र में तो वहाँ तक लिखा है कि जिस घर में कुत्ते बिल्लियाँ पाली जाती है ना, उस घर का भोजन पितर स्वीकार नहीं करते। उस घर में भगवान के सामने नैवेद्य रखा जाए तो भगवान वो नैवेद्य नहीं स्वीकारते जिसके ऊपर श्वान की दृष्टि पड़ी हो। खैर, वो सब अलग विषय है। कहने का आशय यहाँ पर मैं इतना ही कहूँगा, जीव दया के लिए कोई विरोध नहीं है, लेकिन आसक्ति नहीं बांधनी चाहिए, अटैचमेंट, इमोशनल बॉन्डिंग नहीं होना चाहिए, वो जो संभाल सके। भरत जी का तीसरा जन्म ब्राह्मण परिवार में हुआ। भरत जी को पूछ रहे तेरे जन्म याद थे? उन्होंने कहा बस ये अंतिम जन्म, अब इस जन्म में कोई ऐसी भूल नहीं करनी है जो वो मृग के बालक के साथ आसक्ति बाँध के कर दी थी, एक जन्म गंवाना पड़ा। तो बड़े सावधान होकर के जी रहे हैं।
साक्षी भाव से जीते हैं, सेंस ऑफ विटनेस, कहीं भी किसी में भी इन्वॉल्व नहीं होते, जिसको श्रीमद् भागवत के पांचवें स्कंद के नवें अध्याय में कहा गया जड़वत आचरण करते हैं। कोई बुलाएगा तो उसके साथ बात करेंगे, कोई नहीं बुलाएगा तो अपने ध्यान में मग्न रहेंगे। कोई कहेगा मेरा ये काम करना है चलो, तो चले जाएंगे। काम करने के बाद उसने पैसे दिए तो लिए, नहीं दिए नहीं लिए। भरत जी ऐसा मानते किसी जन्म में मुझे उसको चुकाने थे, मैंने आज चुका दिए काम करके। No initiation of action from one's own side and just be a witness to everything what happens. vedant की अति उच्च अवस्था है प्रिय स्वजनों। दूसरे शब्दों में कहूं, vedant की परिभाषा में कहूं तो अपने संकल्प विकल्प को बिल्कुल छोड़ दिया है। कर्म का बंधन तब खड़ा होता है कि जब आप निर्णय करते हो, आप निश्चय करते हो, आप संकल्प करते हो, और आप जब संकल्प करते हो कि मुझे ये करना है तो स्वाभाविक है उसमें कर्ता भाव आ जाता है, sense of doer. Sense of doer आता है तो फिर ऑब्वियसली मुझे ये करना है, ये संकल्प हुआ, उसके साथ ही फल की अभिलाषा भी आ जाएगी, क्योंकि मुझे यदि ये करना है तो क्यों करना है, मुझे ये चाहिए। तो ये संकल्प, कर्ता भाव और फल की अभिलाषा, ये तीनों के बंधन में फिर जीवात्मा बनते जाता है। वो जो आरंभ हुआ संकल्प से, इच्छा से, वहीं से भरत जी एकदम सावधान, कोई इच्छा नहीं, कोई संकल्प नहीं। दूसरा बुलाए तो कर देते थे। लोगों को तो बहुत अच्छा लगा ये। कोई कहता चलो मेरे खेत में मजदूरी करने, सुबह से शाम तक मजदूरी करते, शाम को उसने पैसे दिए तो लिए, न लिए तो कोई नहीं। लोग कहने लगे ये जड़ भरत है, ये मूर्ख है। वस्तुतः भरत जी जड़ नहीं थे, अत्यंत बुद्धिमान थे। vedant की परमोच्च अवस्था साक्षी भाव में जी रहे थे। बड़े बड़े सुंदर श्लोक हैं गद्य में। परेच्छया करोति विष्टितो वेतनतो वा यांचया यदृच्छया वोपसादितमल्पम बहुमृष्टम कदन्नम वाभ्यवहरति परम नेन्द्रिय प्रीति निमित्तम।
लेकिन ये सब करते हुए प्रिय स्वजनों, साक्षी भाव से रहना, जड़वत आचरण करना, इसका अर्थ मूढ़ता से रहना, उद्विग्न होकर रहना, बोरिंग होकर कि अरे ये कब जीवन पूरा हो और मैं छूटूं, ऐसे नहीं। नहीं तो कई लोग ऐसे भी होते हैं, नहीं भगवान उठा ले, ये भगवान उठा ले, भगवान कहेगा तुझे उठाकर मैं करूं क्या, तू वहीं पड़ा रहे। ये स्थिति में भी भरत जी को आनंद आता है। नित्य निवृत्त निमित्त स्वसिद्ध विशुद्धानुभवानंद स्वात्मलाभाधिगम सुख दुखयोर द्वंद्व निमित्तयो रसंभावित देहाभिमान। सुख दुख आदि डायलेक्टिक्स से पर नित्य ब्रह्मानंद की स्थिति में भरत जी स्वात्मानुभाव में, निजानंद में मग्न रहते हैं। दो घटनाएं हुई है भरत जी के जीवन में। एक, शूद्र जाति के कुछ लोग <clears throat> देवी भद्रकाली के पास मानव बलि देना चाहते थे, क्योंकि चोरों के सरदार जो था उनका उनको कुछ पुत्र संपत्ति की अभिलाषा थी। किसी ने कहा कि एक मानव बलि दो, तो ये सब महत्व मत देना इन चीजों को, अंधविश्वास में लोग कर, आज भी करते हैं, उस समय में भी होता था, लेकिन इसका महत्व नहीं है, ये मैं बस स्पष्ट कर दूं। ऐसा करने से परिणाम मिलता है बिल्कुल नहीं। अब वो लोग जो मानव बलि के लिए लेकर आए थे, वो व्यक्ति भाग गया, छटक गया हाथ में से। तो दूसरा ढूंढने निकले, जंगल में से पसार हो रहे थे भरत जी। पकड़ा, अरे ये तो बहुत अच्छा है बलि देने के लिए, चलो। भरत जी कहते हैं चलो। जो किसी ने कहा चलो चलो, वह स्तंभ से बांधा। भरत जी को पता है कि बस पूरा होने वाला है जीवन, कोई बात नहीं। लेकिन जैसे ही भरत जी का बलि देने के लिए खड़ग उठाया गया, श्रीमद् भागवत में लिखा है, मूर्ति में से मां भद्रकाली साक्षात प्रकट हुई। कहा ये मेरा भक्त है, इसे छोड़ो, ये वध देने के योग्य नहीं है। तो मां भगवती ने भरत जी की रक्षा की है। हम्म? तदुपलभ्य ब्रह्म तेजसाति दुर्विषहेण दंदह्यमानेन वपुषा सहसोच्चचाट सैव देवी भद्रकाली प्रकट हुई और कहा छोड़ दो। मां की आज्ञा हुई तो भरत जी को छोड़ दिया गया। भरत जी वहां से निकले। ऐसा ही एक दूसरा प्रसंग, पांचवें स्कंद का दसवां अध्याय, महत्वपूर्ण प्रसंग। सुखदेव जी वर्णन करते हैं, अथ सिंधु सौवीरपते रहुगणस्य व्रजत इक्षुमत्यास्तटे तत्कुलपतिना शिबिकावाह पुरुषान्वेषण समये दैवेनोपसादितः सद्विजवर उपलब्ध एष पीवा युवा संहननांगो गोखरवद्धूरं वोढुमलमिति पूर्वविष्टिगृहीतैः सह गृहीतः प्रसभमतदर्ह उवाह शिबिकांस महानुभावः। सिंधु सौवीर देश का राजा, जिसका नाम है रहुगण, कपिल मुनि का शिष्य है, सांख्य शास्त्र का अभ्यासु है वो। तो कपिलाश्रम की ओर जा रहा है पालकी में बैठकर। पालकी चार लोग उठाते हैं मजदूर, उनमें से कोई एक मजदूर बीमार पड़ गया था, थक गया था, तो उनका जो कॉन्ट्रैक्टर था, मुखिया था, वो किसी और मजदूर को ढूंढने के लिए निकला और भरत जी वहां से जा रहे थे। भरत जी अलमस्त शरीर की कोई चिंता तो थी नहीं। उसने देखा कि ये मजदूर अच्छा पड़ेगा, उसको पालकी उठाने के लिए लगा देते हैं। तो उस व्यक्ति ने कहा चलो पालकी उठानी है। भरत जी ने कहा चलो उठाओ, उठाई, चलने लगे। अब भरत जी जब पालकी उठाकर चलते हैं तो रास्ते पर देख के चलते हैं, कोई जीव जंतु आ जाए, पैरों के नीचे कुचल न जाए। तो भरत जी एक तो चलना उनका स्लो है पहली बात, दूसरा ऐसा कोई जीव जंतु आए तो भरत जी कूदते थे, और भरत जी जब कूदे तो पालकी में बैठे हुए राजा को झटका लगता था, पालकी टेढ़ी भी हो जाती थी। अब ये सब हुआ तो राजा को ठीक नहीं लगा, अरे ऐसा क्यों हो रहा है, धीरे से क्यों चलने लगते हो। तो जो दूसरे लोग थे उन्होंने कहा कि राजा जी हम तो ठीक से चल रहे हैं, लेकिन ये नया जो कहार आया है ना मजदूर, वो ठीक से नहीं चल पाता है। शुरुआत में तो राजा ने केवल मजाक उड़ाया, सांसर्गिको दोष एव नूनमेकस्यापि सर्वेषां सांसर्गिकाणां भवितुमर्हति इति निश्चित्य मजाक उड़ाया। भरत जी ने तो कोई बात मन पर ली नहीं, वो तो जैसे चलते थे वैसे चलते गए। अब ये जब बार बार हुआ तो राजा को क्रोध आया, जो पहले इरिटेशन था वो अब क्रोध में बदल गया, और गुस्से में आकर राजा ने। अथ पुनः स्वशिबिकायां विषमगतायां प्रकुपित उवाच रहुगणः। किमिदमरे किमिदमरे त्वं जीवन मृतो माम कदर्थिकृत्य भर्तृशासनमतिचरसि। <coughs> क्यों? जीते जी मर गया है तू? पहले मज़ाक में जो कहा था कि बहुत दुबले हो, उठा नहीं पा रहे हो, ऐसे शरीर तो अलमस्त है और कहा बहुत दुबला है तू। ऐसी जब बातें की, भरत जी कहते हैं, राजन, तुमने जो भी कहा वो सच कहा है। पाँचवें स्कंद के दसवें अध्याय का नवा श्लोक भरत जी के उपदेश का आरंभ होता है। त्वयोदितं व्यक्तमविप्रलब्धं भर्तुः समे स्याद्यदि वीरभारः। गंतुर्यदि स्यादधिगम्य मध्वा पिवेति राशौ न विदाम प्रवादः। तूने जो कहा वो सच कहा राजा। दुबला हूँ, उठा नहीं पा रहा हूँ, ये तो सब शरीर की बातें हैं। और मैं कहाँ शरीर हूँ? मिट्टी के ऊपर हम चल रहे हैं, उसी मिट्टी से बना हुआ ये शरीर है, उसी मिट्टी से बने हुए इस शरीर के ऊपर जो पालकी है लकड़ी की, वो भी मिट्टी से बनी हुई है। उस पालकी में बैठा हुआ राजा तू भी मिट्टी का है। ये केवल मिट्टी के ऊपर मिट्टी का बोझ चला जा रहा है, सब मिट्टी का विस्तार है। त्वयोदितम व्यक्तम अविप्रलब्धम, तुमने सही कहा है। भर्तुः समय स्याद यदि वीर भार, यदि कोई भार है तो उसके लिए है जो उस भार को ढो रहा हो, जो वो समझ रहा हो कि बोझ मैं उठा रहा हूँ, उसके लिए भार है। गंतुर यदि सियाद अधिगम्य मध्वा, मार्ग पर ठीक से नहीं चल रहे ऐसा तुमने कहा, मार्ग उसके लिए है जो चलना चाहता है, कहीं पहुँचना चाहता है, उसके लिए मार्ग है। प्रिय स्वजनों, समझो आप कहीं पहुँचना चाहो तो लोगों से पूछोगे, is this the way, is this the way, is this the right way, तो मार्ग है। लेकिन आप केवल मॉर्निंग वॉक के लिए निकले हो, घूमने के लिए निकले हो, सैर करने के लिए निकले हो, तो क्या फर्क पड़ता है वो रास्ता कहाँ जा रहा है? You are not concerned about the destination, you are just concerned about your walk. तो मार्ग किसके लिए है? मार्ग उसके लिए है जो कोई लक्ष्य लेकर चल रहा है, जिसको कहीं पहुँचना है।
स्थौल्यम कार्श्यम व्याधय आधयश्च क्षुत्रुड भयम कलिरिच्छा जरा च निद्रा रतिर्मन्युरहम मदशुचो देहेन जातस्य ही मे न संति। ये मोटापन, पतलापन, ये सब जो है व्याधि आधि, ये सब थक गया है, दुर्बल हो गया है, ये सारी बातें जो तुमने सुनाई ना, वो सारी बातें शरीर की है, मुझे तो स्पर्श करती ही नहीं है। जीवन मृतत्व नियमेन राजन आद्यंत वद्यत विकृतस्य दृष्टम। और तुम कहते हो कि तुम राजा हो, मैं प्रजा हूँ, मैं तुम्हारी आज्ञा का पालन करूँ। कैश्वरस्तत्र किमीशितव्यम, तथापि राजन करवाम किंते। ठीक, यहाँ कौन मालिक, कौन सेवक? सब में एक ही परम तत्व विलस रहा है। फिर भी यदि तुम मानते हो कि तुम राजा हो, तुम स्वामी हो, बताओ क्या करूँ मैं? याद रहे, रहुगण राजा सामान्य नहीं था। सांख्य शास्त्र के प्रणेता भगवान कपिल मुनि का शिष्य था। सांख्य शास्त्र का अध्ययन करता था रहुगण राजा। जड़ भरत जी के पास से ये जब शब्द सुने, रहुगण राजा की बुद्धि में प्रकाश हुआ कि इस बात की चर्चा, ये सांख्य शास्त्र की चर्चा, मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं बरसों से अपने गुरुदेव कपिल मुनि के पास से श्रवण कर रहा हूँ। शब्दों से तो मुझे पता है, लेकिन अभी तक ये मेरा अनुभव नहीं बना। यह बात, ये कहार, ये मजदूर, ये पालखी उठाने वाला इतनी सहजता से बोल जाता है। निश्चित ये कोई अज्ञानी जीव नहीं है, ये कोई परम ज्ञानी महापुरुष है। रहुगण राजा पालखी में से नीचे उतर पड़ा। तद हृदय ग्रंथि विमोचनम द्विजवच आश्रुत्य, हृदय ग्रंथि को छोड़ने वाले, हृदय ग्रंथि का भेदन करने वाले ये ब्राह्मण के, विद्वान ब्राह्मण के जड़ भरत जी के वचन को सुनकर बहुयोग ग्रंथ सम्मतम, बहु जिसने बहुत अभ्यास किया है ऐसा ये राजा त्वरयावरुह्य, त्वरया जल्दी से पालखी में से नीचे उतर पड़ा। शिरसा पादमूलम उपसृत क्षमापयन, अपने मस्तक को भरत जी के चरणों में रख दिया। मुझसे बहुत बड़ा अपराध हो गया, आपके पास मैंने ये पालखी ढोलाने का काम किया है, मजदूरी कराने का काम किया, मुझे क्षमा कीजिए। विगत नृपदेव स्मय उवाच। राजा का जो एक अहंकार था उसके मन में, वो छोड़ करके बोला, कस्त्वं निगूढ़श्चरसि द्विजानां बिभर्षि सूत्रं कतमोऽवधूतः कस्यासि कुत्रत्य इहापि कस्मात् क्षेमाय नश्चेदसि नोत शुक्लः। आप कौन हैं?
मुझ पर उपकार कीजिए, मुझे ज्ञान दीजिए। तब जड़ भरत जी ने, अर्थात ज्ञानी भरत जी ने रहूगण राजा को उपदेश किया है। पांचवें स्कंद के ग्यारहवें अध्याय से ये भरत जी का उपदेश है रहूगण को। यावन्मनो रजसा पुरुषस्य सत्वेन वा तमसा वानुरुद्धम चेतोभिराकूतिभिरातनोति निरंकुशम कुशलं चेतरं वा। सवासनात्मा विषयोपरक्तो गुणप्रवाहो विकृतः षोडशात्मा बिभ्रत पृथंग नाम विरूप भेदमंतर्बहिष् अंतर्बहिष्ट्वं च पुरैस्तनोति। बड़े सुंदर सुंदर विषय है प्रिय स्वजनों। ये संक्षेप प्रवचन माला में मैं तो केवल सिलेक्टेड कुछ श्लोक आपके सामने प्रसादी के रूप में प्रस्तुत कर रहा हूं। जड़ भरत जी कहते, राजन, जब तक मनुष्य का मन यावन मनो रजसा पुरुषस्य सत्वेन वा तमसा वानुरुद्धम, जब तक मनुष्य का मन सत्व रज तम इन तीन गुणों से अनुरक्तम अनुरुद्धम बंधा हुआ रहता है, वशीभूत रहता है, तब तक वह चेतोभिराकूति भिरातनोति निरंकुशम कुशलम चेतरम वा, वो निरंकुश होकर, it is not under his control. जब तक मन सत्व रज तम में फंसा हुआ है तब तक उसकी इंद्रियां भी निरंकुश होकर के संसार के बंधन निर्माण करने वाले कर्म करती रहेगी, शुभ अशुभ कर्म होते रहेंगे। ये ऐसी बात है कि मन सत्व रज तम में फंसा है तो इंद्रियों को आप कर्म शुभ या अशुभ कर्म करने से रोक सकते ही नहीं और उसके परिणाम आते रहेंगे। यह मन कैसा है? सवासनात्मा विषयोपरक्तो गुण प्रवाहो विकृत षोडशात्मा। ये मन स्वभाव से वासनामय है, मन स्वभाव से निरंतर इच्छाएं निर्माण करते रहता है। मन कहते किसको है? मन, mind is that which constantly gives you options. आप कुछ नहीं करते, बैठे हैं केवल। आप कहोगे मैं कुछ नहीं करता हूं, शांति से बैठा, आपका शरीर शांत है, मन में कितना घमासान मचा हुआ है। और वो जब बैठे भी हो तो मन आपको ऑप्शन देते रहता है, आप क्या करेंगे, शाम को क्या करेंगे, क्लब में जाएंगे, खेलने जाएंगे, संबंधियों से मिलने जाएंगे, भोजन कैसे करेंगे, घर पे करेंगे, बाहर करेंगे, होटल में जाएंगे, कौन सी होटल में जाएंगे, नॉर्थ इंडियन में जाएंगे, साउथ इंडियन में जाएंगे, कॉन्टिनेंटल में जाएंगे, मैक्सिकन में जाएंगे।
आधे घंटे तक आप बैठे, आपने किया कुछ नहीं शरीर से, लेकिन मन कॉन्स्टेंटली ऑप्शंस ऑप्शंस ऑप्शंस, मन आपके भीतर इच्छाएँ निर्माण करते रहता है। और वही इच्छा जब बलवती हो जाती है, वही इच्छा जब इंटेंस हो जाती है तो वो वासना बन जाती है। मन वासनाओं को निर्माण करते रहता है। प्रिय स्वजनों, भरत जी रहुगण को उपदेश देते हुए यही कहते हैं कि मन क्या करता है? सवासनात्मा। और वासना क्या करती है? विषयों परक, तो विषयों से जोड़ती है। It constantly attaches you with objects. ये वस्तु चाहिए, ये व्यक्ति चाहिए, इसको मिले, ये ले आए, ये इसको छोड़े, विषयों से बांधती है। और विषयासक्त मन जो है वो आलिंग्य माया रचितांतरात्मा स्वदेहिनम संसृति चक्रकूट। ये विषयासक्त मन जीवात्मा को संसार के चक्र में डाल देता है, संकट में डाल देता है। और यही मन जब विषयहीन हो जाए, जितना ऑब्जेक्ट से बाहर आ जाए, जितनी इच्छाएँ कम करें, उतना वो धीरे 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 शांत होते जाता है और बंधनों से छुड़वा करके परम पद मोक्ष की प्राप्ति करा देता है। बहुत सुंदर उपदेश किया है। काम क्रोधादि छह शत्रुओं को जीतकर, हम्म, दृष्टांत भी बहुत सुंदर दिए हैं। समय की मर्यादा है। मात्राणि कर्माणि पुरंच तासाम वदंती हैकादश वीर भूमि ही, ये सुंदर वर्णन किया है। इस प्रकार भरत जी ने राजा रहुगण को आनंद देने वाला, मुक्ति प्रदान करने वाला उपदेश दिया। रहुगण राजा ने भरत जी की स्तुति की, प्रशंसा की है। तस्मान्नरो संग सुसंग जात ज्ञानासिनेहैव विवृक्ण मोह हरिम तदीहा कथन श्रुताभ्याम लब्ध स्मृतिर्यात्यपति लब्ध स्मृतिर्यात्यति पारमध्वनः। तो ये भरत जी और रहुगण संवाद के ये दो अध्याय, बारहवां, फिर तो बहुत सुंदर आगे तेरहवां चौदहवें अध्याय तक भी प्रश्न पूछते जाते हैं रहुगण राजा और भरत जी अति सुंदर उपदेश करते हैं। प्रिय स्वजनों, पांचवें स्कंद के पंद्रहवें अध्याय में भरत के वंश का वर्णन आगे चलता है।
फिर सोलहवें अध्याय में भुवन कोश का वर्णन, सोलह और सत्रहवें अध्याय में, और जिस तरह से गंगा जी इस संसार में आई, ये इसका भौगोलिक रूप से ज्योग्राफिकल वर्णन मिलता है। 18 और 19वें अध्याय में भिन्न भिन्न जो वर्ष हैं उनका, ये जो मैंने कहा था खगोल पंचाध्यायी, भूगोल भूगोल पंचाध्यायी, बीसवें अध्याय में अन्य छह द्वीप, ये जाम्बू द्वीप जिसके पर हम पृथ्वी है उसका तो वर्णन हुआ, लेकिन अन्य छह द्वीप और लोकालोक पर्वतों का वर्णन है। 21 और 22वें अध्याय में सूर्य का रथ, उसकी गति, भिन्न भिन्न ग्रहों की स्थिति, उसका वर्णन। ये खगोल और भूगोल, ये बाईसवां खगोल पंचाध्यायी हुई। तेईसवें अध्याय में शिशुमार का वर्णन, चौबीसवें अध्याय में राहु आदि ग्रहों की स्थिति और अतल पाताल वो सब है, उनका वर्णन है। पंची पच्चीसवें अध्याय में भगवान संकर्षण का विवरण और उनकी स्तुति है। छब्बीसवें अध्याय में विविध प्रकार के नरकों का वर्णन है। राजा परीक्षित प्रश्न पूछते हैं कि लोगों की यह ऊंची और नीची गति होती है, उसमें इतनी विभिन्नता, इसमें इतने डिफरेंसेस क्यों हैं? तो बताया शुकदेव जी ने, अपॉइंटेड क्वेश्चन पूछते हैं परीक्षित जी, नरका नाम भगवान किम देश विदेशा देश विशेषा अथवा बहिस्त्रीलोक क्या आहो स्विदंतराल इति। क्या नरक कोई विशेष स्थान है जहां पर जाकर के जीवात्मा ये सब यातना, कष्ट, दंड भुगतता है? तो शुकदेव जी कहते हैं कि हाँ, ऐसी ऐसी इनकी स्थिति है। और उसके बाद शुकदेव जी 28 प्रकार के नरकों का वर्णन करते हैं। प्रिय स्वजनों, ये नरकों का वर्णन इतना सिस्टमेटिक किया गया है। नरक का नाम, कौन से पाप करेगा तो व्यक्ति उस नरक में जाएगा और उस नरक में जाकर के क्या सजा भुगतेगा, ये सारे नरकों का वर्णन करेंगे ना, कहीं ना कहीं तो मैं और आप फिट होने वाले हैं ही। जानते अजानते हुए कहीं ना कहीं तो ये भूल हुई होगी। फिर भी एकेडमिक इंटरेस्ट से जितना हमें समय है थोड़े से नरकों का वर्णन कर दूं। आपने सुना भी होगा कुछ तो।
यातनाओं को भुगतने के स्थान है, कर्म खपाने के स्थान है नरक। यूँ देखो तो मनस्थिति है। पहले कहा तामिस्र नरक। तत्र हैके नरकानेक विंशति गणयन्ति तथा अथ तांस्ते राजन नाम रूप लक्षणतोनुक्रमिष्यामस्तामिस्रो अंधतामिस्रो रौरवो महारौरव कुंभीपाक कालसूत्र मसीपत्रवनम। बहुत बहुत अट्ठाईस नरकों के नाम हैं। क्या है वो? नरका विविध यातना भूमय। विविध प्रकार की यातना भुगतने की भूमि स्थान है ये नरक। पहला तमिस्र नरक, देखिए वर्णन। यत्र वस्तु परवित्तापत्य कलत्राण्यपहरति सही कालपाशबद्धो यम पुरुषैरति भयानकैस्तामिश्रे नरके बलान निपात्यते। जो व्यक्ति दूसरों के धन का, अर्थात जिस धन के ऊपर दूसरे का अधिकार है, rightfully it belongs to someone else, वो ले लेता है, या तो समय पर देना चाहिए वो देता नहीं है, ऐसा व्यक्ति दूसरों के संतान का हरण करता है। कोई पिता अपने संतान को अच्छे संस्कार देना चाहता हो, अच्छे मार्ग पर ले जाना चाहता हो, और कोई व्यक्ति आकर के उस संसार, उस संतान को ब्रेन वॉश कर दे, पिता से विरुद्ध उसको उकसाए और सामान्य चीजों में उसको व्यस्त कर दे ताकि वो जीवन के, उसके पिता ने जो उसको दिए थे उच्च ध्येय को छोड़ दे, भटक जाए संसार में, ऐसे व्यक्ति दूसरे की स्त्री का हरण करता है, ऐसे लोग तमिस्र नाम के नरक में जाते हैं। और वहाँ यमदूत उसको अन्न जल नहीं देते, न खाना मिलता है न पीना मिलता है, और डंडे लगाए जाते हैं, डराया जाता है उनको। तमिस्र नरक है। अंधता मिश्र, जो दूसरे की स्त्री का भोग करता है उस स्त्री को धोखा देकर, फंसाकर, छल के साथ, हम्म, एव एवमेवांधता मिश्रे यस्तु वंचयित्वा पुरुषम दारादीनु दारादीनुपयुङ्क्ते यत्र शरीरि निपात्यमानो यातनास्थो वेदनया नष्टमृति नष्टमतिर्नष्ट दृष्टिश्च भवति। यथा वनस्पतिर्वृष्यमान मूलस्तस्मादंधता मिश्रम तमुपदिशन्ति। किसी स्त्री, किसी की स्त्री को छल कर, चीटिंग करके उसका उपभोग किया जाए, वो अंधता मिश्र नरक में जाता है, वहाँ भी उसकी सजा है। फिर रौरव नरक है। जो व्यक्ति केवल अपने लिए। ये संसार के जितने लोग हैं वो सब केवल मुझे सुख देने के लिए हैं। Their only purpose of existence to is to make me happy. ऐसे कई लोग होते हैं ना, इसने मेरे लिए क्या किया, मेरी माता ने मेरे लिए क्या किया, मेरे पिता ने मेरे लिए क्या किया, मेरी पत्नी ने मेरे लिए क्या किया, मेरे भाई ने मेरे लिए क्या किया, मेरे पुत्र ने, मेरी पुत्री ने, मेरे मित्र ने, पड़ोसी ने, सबने मेरे, मैंने दूसरों के लिए क्या किया वो सोचता ही नहीं। What can I do for others, वो तो उसके एजेंडा में होता ही नहीं है। दूसरों ने मेरे लिए क्या किया, और उसके लिए वो हमेशा लोगों को परेशान करते रहता है, मेरे लिए ये करो, मेरे लिए ये करो, और सबको परेशान करके केवल अपने कुटुंब का, अपने परिवार का भरण पोषण करता है, to make his family happy. ये व्यक्ति रौरव नरक में जाता है और जितने लोगों को उसने परेशान किया है वो सारे रुरु नाम के भयंकर प्राणी बनके उसको परेशान करते हैं, वहां पर उसको काटते हैं, उसकी वेदना इतनी होती है उसको। ये रौरव। महारौरव नरक चौथा कौन सा है? रौरव नरक वाला तो फिर भी लोगों को परेशान करके पूरे परिवार को सुख देना चाहता था। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, परिवार भी नहीं, परिवार ने मेरे लिए क्या किया, बस I am in the centre of the life and existence. ऐसा व्यक्ति महारौरव नरक में जाता है और वे लोग जिनको उसने ये परेशान किया था वो उसको वेदना देते हैं। पांचवा कुंभीपाक नाम का नरक है, अपना पेट भरने के लिए, और पेट भरने से भी निकृष्ट केवल अपनी जीभ को लाड़ लड़ाने के लिए, टेस्ट के लिए दूसरे जीवों की हत्या करके उनको मार के खाता है। नॉनवेज, अभक्ष्या भक्षण करने वाले प्रिय स्वजन, प्रिय स्वजन कहाँ कहूं मैं, प्रिय स्वजन आपको कहता हूं, लेकिन जो अभक्ष्या भक्षण करते हैं ऐसे लोग कुंभीपाक नरक में जाते हैं। जीवन भर उन्होंने पशुओं की हत्या करके उनको मारा है, खाया है। अब इनको यमदूत उनके शरीर को काटते हैं, जैसे पशु को काटते हैं, उनको बड़े तेल जहां उबल रहा हो, गरम गरम वो तेल की कढ़ाई में उसको तलते हैं। अरे अरे अरे, अरे, कितनी जरा एक उबलता हुआ तेल का छींटा भी चमड़ी पे पड़ जाए तो हफ्ते भर तक कितनी वेदना होती है पता है। ये पूरा शरीर उसमें जाएगा कढ़ाई में, पकौड़े की तरह। कुंभीपाक नरक में जाते हैं। इतना याद रखना प्रिय स्वजनों, ये नरक जो है ना, जैसा व्यवहार हम दूसरों से करते हैं वही व्यवहार कभी न कभी हमारे साथ होने वाला है, याद रखिए।
या भक्ष्या भक्षण करने, मेरी समझ में नहीं आती वो बात। क्यों वो निर्दोष जीवों को तुम काट रहे हो? तुम्हारी उंगली कोई काट के ले जाए तो? तुम्हारे चार बालक हैं, तीन बालक हैं, तो उनमें से एक बालक को कोई उठा के ले जाए कि हम काट के इसको खा जाएँगे। वो बेचारा हिरन है या तो क्या पता नहीं, मुर्गी है या बकरी है, भेड़ है, कुछ गाय का है, क्या बिगाड़ा है उसने तुम्हारा? और ये दलाल मत करना कि पेट भरने के लिए करते हैं। परमात्मा की इतनी कृपा है, वनस्पति का इतना प्रबंध किया हुआ है, पूरी वनस्पति, जितने भी लोग इस पृथ्वी पर हैं उन सबका पेट वनस्पति भर सकती है वेजिटेरियन से। मेरे पास फैक्ट्स एंड फिगर्स है प्रिय स्वजन, ये मत कहना कि सब लोग यदि साग सब्जी खाने लगे तो खाना खाना कम पड़ जाएगा इसलिए हमको, नहीं नहीं नहीं, गलत बात है वो। इनफैक्ट ये नॉनवेज लोगों का पेट भरने के लिए, क्योंकि जो वो पशु को खाते हैं वो पशु तो अल्टीमेटली वेजिटेरियन है। एक बकरी को कितना घास खिलाना पड़ता है तब जाकर के वो कुछ लोगों का पेट भर सकती है। There is enough arrangement done by the supreme Shri Krishna. और वो प्रकृति के विरुद्ध है प्रिय स्वजनों। Human being is a born vegetarian, we are not carnivorous, we are herbivorous. ये सब बातें गूगल पे अब तो मिलेगी, सब रिसर्च किया हुआ है। तो यहाँ पर विषय आया है, इसलिए हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूँ, भूल की होगी छोड़ दीजिए, अब आ जाइए रास्ते पर, मनुष्य बनिए, हम पशु नहीं हैं। मैं अमेरिका के डलास में एक यूथ सेमिनार ले रहा था, समय पूरा हो गया था, मुझे एयरपोर्ट पहुँचना था। मेरे सेवक मुझे कहते थे गुरुजी जल्दी चलो एयरपोर्ट पहुँचना है, और प्रश्न इतने आ रहे थे कि मैं कैसे छोड़कर उठूं। 15-16 वर्ष की आयु के बालक ने पूछा कि एक वन एक लाइन में मुझे आंसर दीजिए, why do you not eat non veg food? तब जाना था मुझे, निकलना था, खड़े होते होते हुए मुझे परमात्मा ने प्रेरणा दी, मैंने उसको उत्तर दिया, I don't eat non veg food because my stomach is not a graveyard. मैं इसलिए नहीं खाता हूँ क्योंकि मेरा पेट परमात्मा का स्थान है, मेरे पेट में ईश्वर बैठा हुआ है। अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनाम देहमाश्रितः। भगवद Gita के 15वें अध्याय में श्री Krishna ने कहा है मुझे।
जिस पेट में परमात्मा बैठा हो उस पेट को मैं ग्रेवयार्ड, कब्रिस्तान बनाना नहीं चाहता कि गड़े वो मारे हुए पशुओं को मैं अंदर मेरे पेट में डालूं। मेरा शरीर पवित्र है। रुक जाइए प्रिय स्वजनों। और ऐसे ये लोग दया की बात करेंगे, save a life, save a life. अरे कितनी लाइफ तो तुम खा जाते हो और तुम सेव अ लाइफ की बात करते हो। हिपोक्रेसी मत रखो, दंभी मत बनो, ढोंगी मत बनो, पहले अपने जीवन से शुरू करो, नहीं तो कुंभीपाक नरक तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहा है। कालसूत्र नरक है। जो व्यक्ति माता पिता का, ब्राह्मण का, वेद का विरोध करता है, कुछ लोगों के लिए प्रिय स्वजनों ये स्टाइल बन गई है। माता पिता का विरोध करेंगे, क्रिटिसाइज करते रहेंगे, मम्मी तुझे कुछ आता नहीं, पापा तुम्हें कुछ पता नहीं, हाँ ब्राह्मण लोग क्या करते हैं, हाँ वेदों को क्या करना है, एडवांस हो गया, जमाना निकल गया, वेद तो सब पुराने पड़ गए। अरे तू बुद्धू है, वेद के ज्ञान को देखो तो सही, शास्त्र के ज्ञान को देखो तो सही, विद्वानों की निंदा न करो। ये लोग जो करते हैं माता पिता ब्राह्मण विद्वान के वेद का विरोध कर, ये सब लोग कालसूत्र नरक में जाते हैं। कोई कारण न हो वैदिक मार्ग का त्याग करके सनातन धर्म को छोड़ के पाखंड का आश्रय लेते हैं, वे लोग असीपत्रवन नाम के नरक में जाते हैं। हाँ, जो राजा या one who is in the position of power, ऐसा व्यक्ति, चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट में हो, चाहे वो जुडिशियरी में हो, चाहे वो कहीं भी हो, किसी निरपराध व्यक्ति को सजा करता है, किसी निरपराध अच्छे व्यक्ति को जब परेशान कराता है, सही समय पर न्याय नहीं देता, गलत व्यक्ति को सपोर्ट करता है, ऐसा व्यक्ति सूकरमुख नाम के नरक में जाता है। और वहाँ बड़े-बड़े यमदूत उसके एक-एक अंग को कुचलते हैं, बहुत वेदना होती है उसको। नरकों के तो बहुत नाम है प्रिय स्वजनों, समय होने आया। मैं केवल इतना कहूँगा, जीवन को हो सके उतना पवित्र रखें, निर्मल रखें। और बार-बार मैं कहता हूँ, सरलता से जीना इतना आनंदमय होता है। व्यक्ति क्यों अपने जीवन को कॉम्प्लिकेटेड करता है, क्यों संकुल बनाता है, क्यों अपने और दूसरों के लिए वो संकट का कारण बनता है, हैरेसमेंट का कारण बनता है। जितनी शांति से जियोगे, प्रकृति से संलग्न होके जियोगे, in sync with the nature, उतने जीवन में आनंद है। लाइफ इज ब्यूटीफुल प्रिय सज्जनों, लेट मी टेल यू, परमात्मा ने जो मार्ग दिखाया है उस मार्ग से यदि हम जिएं तो जीवन बड़ा सुंदर है। ऐसा सुंदर जीवन हम जिएंगे। पांचवें स्कंद को प्रणाम करते हुए इस सत्र को, तेरहवें सत्र को विराम दें। इति श्रीमद्भागवते महापुराणे वैयासिक्याम अष्टादश साहस्र्यां पारमहंस्यां संहितायां पंचम स्कंधे नरकानुवर्णनं नाम षड्विंशोऽध्यायः। श्रीकृष्णार्पणमस्तु। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। ॐ शांति शांति शांति।